यह है आपका अपना चैनल माई पोडल तक हम तैयारी करते हैं वीडियो दिखाने की तब तक आपसे अन्रोध है अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो एक बार ज़रूर कर ले नारी शक्ती प्रोषकार क्या है इस प्रोषकार की उद्देश क्या है इस प्रुसकार की पातरताय, क्या है चायन प्रिक्रिया, लाब और विशिष्टाय भी हम बताएंगे प्रुसकार के लिए क्या क्या आवश्चक दस्तावेज हैं ये भी हम इस वीडियो में आपको बताते हैं और ओनलाइन रेजिश्टिशन कैसे करेंगे इसको भी हम ओनलाइन रूप से करके आपको दिखाते हैं लेकिन उससे पहले हम आपको बता देते हैं पत्र राजशिक्षा केंदर का जो जारी हुआ है पत्र में लिखा हुआ है कि उप्रोगत प्रोषकार के लिए कस्तूरवा गांधी बालिका विद्याले इवं नेताजी सबाश चंदर बोस बालिका छातरवासों की बारडन साहिक बारडन इवं रेमेडियल सिक्षिकाओं को दिश्चा निर्देशों के नुसार नामंकन करन प्रेरित किया जाना उचित होगा तो अब चलते हैं आगे नारिशक्ति प्रोषकार 22 महिला इवं बाल विकास मंतराले द्वारा अंतराष्टी महिला दिवस के आउसर पर यानी 8 मार्च 23 को महिला शश्रक्तिकर्ण विशेश रूप से कमजोर और हाशी पर रहने वाली महिल महिलाओं और उनके लिए काम करने वाले व्यक्तियों को समानित करने के लिए प्रिदान किये जाएंगे और ओनलाइन आविदन पत्र नामंकरने का 30 अक्टूबर तक कर सकते हैं भेज सकते हैं नारिशक्ति प्रोषकार उन व्यक्तियों को दिया जा सकता है जिन्होंने महिल महिलाओं को निर्ने लेने की भूमिकाओं में भाग लेने के लिए प्रोचसाहित किया और पारंपरिक और गैर पारंपरिक छेत्रों में महिलाओं के कौशल विकास को प्रोचसाहित किया विज्ञान और प्रद्दोगी की खेल कला संस्कृती जैसे गैर पारंपरिक छेत्रों महिलाओं को बढ़ावा देने वाली ग्रामिडी महिलाओं के लिए बुनियादी सुविधाओं की सुविधा, सुरक्षा, स्वास्त और कल्यान, सिक्षा, कौशल विकास, जीवन कौशल, महिलाओं के सम्मान आदी के लिए ठोस और महत्यपूर्ण कारे किया है। इसके लिए जो पातरता है वो भी हम आपको बता देते हैं। इवम सामाजिक्ष शक्ती करन कारे में अपना योगदान दिया है वह इस नारीश शक्ती प्रोसकार बाइस की तहत पातर मानी जाएगी। अब इस प्रोसकार की चैन पिकरिया क्या है ये भी हम आपको संचिप्त में बता देते हैं। केंदर सरकार दोरा आरंब की गई इस योजना के अंतरगत महिला एवम बाल बिकास मंतराले की देखरेक में एक समीती का गठन किया गया है जिसके माध्यम से नामंकन की जाँच एवम संचिप्त सूची की स्क्रीनिंग की जाएगी। इसके पश्चात महिला एवम बाल बिकास मंतराले द्वारा एक चैन समीती का भी गठन किया जाएगा जो स्क्रीनिंग कमेटी की सिपारश के आधार पर प्रुसकार बिजिताओं का चैन करेगी। अब इसके क्या लाब हैं और क्या विश्चता हैं ये भी हम आपको बता देते हैं। आउनलाइन ना मंकन करते समयें आपको अपना आधार कार्ड, इस्थाई नवास प्रमाडपत्र, आय प्रमाडपत्र, आयू का प्रमाडपत्र, पासपोर्ड साइज फोटोग्राफ, मुबाइल नमबर और इमेल आईडी की आवश्रिकता होगी। इसलिए जब आप आवे दिन करने की तैयारी करें, उससे पहले ये सारी चीज़ें अपनी डिजीटल फॉर्म में सपास में रख लें, यानि की इसकी फोटोग्राप्स निकाल लें मुबाइल में या फिर इसको स्केन करके अपने पास जरूर रख लें। अब हम बात करते हैं कि ये ओनलाइन रेजिस्टेशन कैसे करें। इसके लिए एक वेपसाइट दी हुई है www.abard.gov.in सबसे पहले आपको नेशनल अबाड पोर्टल की अधिकारिक वेपसाइट पर जाना होगा। इसके बाद वेपसाइट का हॉम पेज आएगा और उस पर आप अपना रेजिस्टेशन कर सकते हैं। चलिए ओनलाइन हम आपको करके दिखाते हैं और देखते हैं क्या प्रिक्रिया है और क्या-क्या कठनाईया इसमें आ सकते हैं। इसमें आप देखेंगे इस तरह से नीचे डिटेल्स मिलेगी नमबर ओफ रेजिस्टेशन की नॉमिनेशन रिसीब की और इसके ओन गोइंग अवार्ट नॉमिनेशन की यहां पर पूरी लिस्ट आ जाती है अवार्ट की कोछ इस तरह से और इसमें आपको जो एपलाई करन और अप्छान आपको करते हैं इस उसके बाद यहां पर आपको नॉमिनेटर या एसके लटीन टाइप और यहां पर आपके पास बहुत सारे ओप्षन होंगे आप जिस भी तरह से आप सिलेक्ट करना चाहते हैं उसको कर लेजे अगर आप एक सामन सिटीजन है तो आप अपने सिटीजन को किलिक कर लेजे इसके बाद अगला कोलम है नेम एस पर आधार या बैलिड आइडिन्टिटी प्रूप यानि आधार कार्ड में हो या किसी आईडि में हो आपको उसी कहसाब सिहाँ पर अपना नाम लिखना है इसके बाद यहाँ पर मुबाइल नंबर आपसे पूछ रहा है मुबाइल नंबर के लिए आपको अपना मुबाइल नंबर लिखना है मोबाल नमबर के बाद यहां पर email id है email id आपको लिखना है email id के बाद यहां पर आपसे एक option पूछा जा रहा है do you have आधार यहां पर जो option है अगर आपके पास आधार है तो हम उसमें yes कर देते हैं जैसी हमने आधार यहां पर आधार नमबर हमसे पूछा जा रहा है लिख देते हैं आधार नमबर इस पर हम लिख már बेंगे और इसके बाद जो नीचे यहां पर capture यहां पर एंटर कर देंगे और जब यह सारे कोलम भर जाएंगी तो इसके बालह में यहां पर submit बटन को किलिक करना है किलिक करते हैं submit बटन जैसे हम submit बटन किलिक करेंगे तो एक OTP आएगा हमारे mobile पर registered mobile पर यहाँ पर हमें अपना OTP एंटर करना है OTP डालने के बाद इसको verify OTP बटन पर हम किलिक कर देंगे इतना करने के बाद और अब हमें अपना password बनाना है ऐसा password बनाईएगा जो आपको याद रहे और जो आपके हिसाब से आसान भी हो और इतना करने के बाद आप देखेंगे हमारा यह password और login ID तैयार हो गया किलिक कर देते हैं तो चलिए login करते है login ID और password से यहाँ पर हम आपको ए option है आप इन दोनों का उपयोग कर सकते हैं चलिए जलिए से login करते हैं login ID और password एंटर करते हैं और इसके बाद capture करके sign-in करते हैं जैसी sign-in करेंगे तो फिर से और तीसरा my profile का है जो पहला वाला option है उसमें आपको यह देखेंगे कितने तरह के बाद अभी आपके लिए खुले हुए हैं उनकी last date चल लए है आपको किस किस में apply करना है दूसरा option जो है submit nominations का इसमें आपके लिए करके देखेंगे तो एक page खुल जाएगा इसमें आपको अपना nomination अपने दस्तवे सब कुछ यहाँ पर update करना है अप्लोड करना है तीसरा option है my profile का my profile में अगर आप अपनी profile में कुछ change चाहते हैं तो आप यहाँ पर जाके उसको edit भी कर सकते हैं उम वाचिं